नमस्कार दोस्तों, मैं हितेश एक बार फिर स्वागत करता हूं आपका hitesh maths में। KVS interview की प्रिपरेशन कर रहे हैं हम और आज हम जानेंगे एवरीथिंग अबाउट KVS. KVS के बारे में सारी जानकारी जो INTERVIEW में पूछी जा सकती है। अगर आप prt interview की प्रिपरेशन कर रहे हैं, tgt, pgt, तो किसी भी INTERVIEW की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये चीजें किसी से भी पूछी जा सकती हैं। तो ध्यान से देखना इस वीडियो को, हम सारी चीजें कवर करेंगे जो जो इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकते हैं। क्लियर? उससे पहले मैं आपको बता देता हूं नेक्स्ट वीडियो जो हमारी आएगी, ताकि आप क्वेश्चंस पूछ सकें कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट वीडियो हमारी आएगी, इंटरव्यूअर बीच-बीच में क्वेश्चंस पूछते हैं आपसे कि आप टीचर क्यों बनना चाहते हैं, ठीक है। आप अगर कहीं स्टेट में टीचर ऑलरेडी लगे हुए हैं तो आप KVS क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। इस तरीके के क्वेश्चंस इंटरव्यूअर अक्सर पूछता है कि एजुकेशन के बीच में इतना गैप ईयर क्यों आ गया, है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इनको हम इंक्लूड करेंगे हमारी अपकमिंग वीडियो में। हम 30 से ज्यादा क्वेश्चंस कम से कम डिस्कस करेंगे विद आंसर कि आप क्या बोल सकते हैं ऐसे सवालों के जवाब। क्लियर? कुछ कॉमन क्वेश्चन हम लेकर आएंगे, कुछ क्वेश्चंस जो हमें अच्छे लगेंगे आपके कमेंट सेक्शन से हम उन्हें उठाएंगे। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन आते रहें, और वीडियो को लाइक जरूर कर लें, हमें बड़ा अच्छा लगता है जब आप लाइक करते हैं। चलिए, स्कूल टाइप को एजुकेशनल है, बॉयज गर्ल्स साथ में पढ़ते हैं। आ, मोटो क्या है? तत्वम पूषणम अपवृणु। इसका क्या मतलब होता है बताएंगे आपको बाद में। बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं, आप के ज्ञान, आपके अंदर ज्ञान ऑलरेडी है, ठीक है, आपके अंदर ज्ञान ऑलरेडी है, हमें क्या करना है, उसके ऊपर से धूल को हटाना है, ऐसे ही कुछ मतलब है इसका। इस्टेब्लिश जो हुआ था ये 15 दिसंबर 1963 और इसी दिन इसका फाउंडेशन डे भी मनाया जाता है। 15 दिसंबर 1963 को हुआ था, तो 15 दिसंबर को हम क्या मनाते हैं, foundation day, KV foundation day. School CBSE से एफिलिएटेड है सारे के सारे, central board of secondary education, तो सीबीएसई के बारे में भी थोड़ी नॉलेज आप रखेंगे। क्लियर? और कुछ बच्चे अभी बोलेंगे मेरे को, जैसे उन्होंने पिछली वीडियो में बोला था फुल फॉर्म वाली में कि सर आप आगे आ जाते हैं, हमें दिखा नहीं, हम लिख नहीं पाए, तो आपको हम पीपी, पी, पीडीएफ, आप, इसको दे रहे हैं हम आपको, H I T E S maths at the rate zero one. ये TELEGRAM है हमारा, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, यहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर? और अथॉरिटी क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन बोलो या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलो। क्लियर? उसके बाद बात करें कमिश्नर निधि पांडे। कैंपस अभी हमारे पास कितने हैं, 1251 और 3 बाहर हैं, डिटेल में पढ़ेंगे आगे। और इस बार का जो बजट रहा है हमारा 2022-23 का, वो रहा है 7,650 करोड़। तो सारा नहीं करना है आपने, इंपॉर्टेंट चीजें रखनी है, 7,500 का अप्रोक्स ध्यान में रखना।
चलिए नेक्स्ट, द Kendriya Vidyalaya Sangathan trans central school organisation. Trans इसलिए लिखा हुआ है कि ये सेमी सेंट्रल एक तरीके से, पूरी सेंट्रल नहीं है, इसीलिए कभी-कभी जो है सेंट्रल को मिलने वाले जो बेनिफिट्स होते हैं वो हमें नहीं मिल पाते कभी-कभी। तो ये प्योरली सेंट्रल नहीं है, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में काम करती है या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। क्लियर। जुलाई 2022 के डेटा के हिसाब से रहेगा सारा का सारा। जुलाई 2022 के बाद कितने स्कूल हैं? 1248। और अब्रोड में कहाँ पर है? मॉस्को, तेहरान और काठमांडू। ठीक, यहाँ पर भी पोस्टिंग होती है, उसके लिए INTERVIEW होते हैं। आई थिंक 10-15 साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है, इंग्लिश सॉलिड होनी चाहिए, इस तरीके का कुछ इसकी रिक्वायरमेंट होती है। उतना अच्छे से मुझे नहीं पता है। क्लियर, वो पूछेगा भी नहीं, लेकिन ये पता होना चाहिए काठमांडू, तेहरान और मॉस्को, और इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेना आप। It is one of the world's largest chain, वो तो पता ही है। इसमें 25 क्या है? रीजनल ऑफिसेज हैं और 5 क्या है? जीट। जीट क्या है आपका? Zonal institute of education and training. जीट क्या काम करता है? ट्रेनिंग देने का काम करता है। जैसे मेरी कोई वर्कशॉप है, सपोज किसी भी केवी टीचर की वर्कशॉप आ गई, टॉय बेस्ड लर्निंग के ऊपर आ गई, ठीक है, तो जीट करवाएगा। अ, दीक्षा के ऊपर टीचर्स को ट्रेन करना है, जीट करवाएगा। निष्ठा के ऊपर ट्रेन करना है, जीट करवाएगा। समझ रहे हैं आप? एफएलएन के ऊपर करना है, ये करवाएगा। लक्ष्य के ऊपर करना है, ये करना करवाएगा। तो जो भी आपकी एसबीएसबी के ऊपर होगी, स्वच्छ बच्चे स्वच्छ भारत, ये करवाएगा, ठीक है। तो जीट आपकी क्या है? ट्रेनिंग करवाता है टीचर्स की। और 25 रीजनल ऑफिसेज हैं। ऑफिसेज के बोले तो जैसे आपका चंडीगढ़ एक रीजन हो गया, भुवनेश्वर एक रीजन हो गया, जम्मू एक रीजन हो गया, उसके अंडर फिर स्कूल आते हैं 40 45 50, है ना, हर एक के अंडर में कुछ कुछ स्कूल आते हैं। तो वो रीजन ऑफिस से मेंटेन करते हैं, रीजन क्या है दिल्ली हेडक्वार्टर में रिपोर्ट करते हैं। 2022 central decided to remove MP quota हट चुका है, ठीक है। एमपी कोटा क्या होता है? जब क्लास 1 के लिए एडमिशन होता है या किसी भी क्लास के लिए एक दो एमपी कोटा की सीट होती है तो वो उस स्कूल में एडमिशन करवा देते हैं अपनी जान पहचान वालों का। तो वो कोटा अब हमने हटा दिया है, अब नहीं होगा एडमिशन। सीबीएसई से एफिलिएटेड है, हो चुका है। The functioning of the school headquarter से होता है, दिल्ली से ये पूरा का पूरा जो है हैंडल होता है। हेड दिल्ली से region office, regional office, regional office to direct school, तीन चीजों में जुड़ा हुआ होता है। 3 लेवल्स की बात होती है, पहले हेडक्वार्टर लेवल पे देखा जाता है, फिर रीजनल लेवल पे, फिर स्कूल में कमेटीज होती हैं, स्कूल में बहुत सारी अ, अ, मीटिंग्स होती हैं, उसके हिसाब से जो भी चीज़ें होती हैं वैसे रहता है। चेयरमैन ऑफ द Kendriya Vidyalaya Sangathan, ministry in charge in the ministry of education, वो आपका चेयरमैन होता है। Deputy chairman ministry of state वाला होता है। The real working power of lies of the commissioner of KVS, तो यही देख रेख करता है भाई, जितनी भी करता है commissioner. There are additional commissioner और जॉइंट कमिश्नर। कमिश्नर के साथ एडिशनल और जॉइंट कमिश्नर होते हैं और उनके भी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो वो अलग-अलग डिपार्टमेंट के होते हैं। लिखा हुआ है ना, administration of the KVS in the different fields. आगे बता दूंगा, कोई एडमिनिस्ट्रेशन का है, कोई फाइनेंस का है, इस तरीके से। कमिश्नर एक ही होगा, एडिशनल कमिश्नर, जॉइंट कमिश्नर अलग-अलग हो सकते हैं। हेड कौन होता है रीजन का, जैसे भुवनेश्वर रीजन मान लो, दिल्ली हेडक्वार्टर समझ आ गया, कमिश्नर देख रहा है, उसके अंदर डेप्यूटी चेयरमैन, एडिशनल कमिश्नर, इस तरीके से है। डेप्यूटी चेयरमैन नहीं, एडिशनल कमिश्नर और जॉइंट कमिश्नर, कमिश्नर के साथ दिल्ली हेडक्वार्टर। अब आ जाओ रीजन में, भुवनेश्वर रीजन मान लो, चंडीगढ़ रीजन मान लो, वहां पर क्या होंगे, डीसी होंगे, डेप्यूटी चेयरमैन होंगे। उस डेप्यूटी चेयरमैन के साथ दो या तीन असिस्टेंट कमिश्नर होंगे। कौन होंगे? दो या तीन असिस्टेंट कमिश्नर दिए होते हैं। तो ये तीन जने मिलके, तीन चार जने मिलके किसी आरओ में बैठे होते हैं, रीजनल ऑफिस में बैठे होते हैं। सपोज चंडीगढ़ के रीजनल ऑफिस में बैठे हैं और वहां से पूरे के पूरे चंडीगढ़ में जितने भी स्कूल हैं वो देखरेख होती है। यहाँ से मेल्स जाते हैं, ये चीज़ें करवानी है, वहां से मेल वापस आता है कि हमने ये चीज़ें करवा ली है, वो डेटा इधर उधर होता रहता है, वहां से रीजन ऑफिस से दिल्ली हेडक्वार्टर। ठीक है, तो इस तरीके से ये एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे काम करते हैं। अभी प्रेजेंट्स में 25 रीजनल ऑफिस हैं, ये तो बता चुके हैं। आगे बढ़े, अभी जो 13 तारीख को INTERVIEW होने वाले हैं वो डेप्यूटी चेयरमैन, डेप्यूटी कमिश्नर के, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, रीजनल ऑफिस जो हेड होता है उसके होने वाले हैं। और असिस्टेंट कमिश्नर के रिटर्न हो चुके थे, दिल्ली में हुए थे, और उनके भी INTERVIEW आने वाले हैं। ठीक, तो इतने स्कूल हैं। लेकिन जब हमने स्टार्ट किया था, 20 से स्टार्ट किया था 1963 में, इतने से स्टार्ट किया था 20 स्कूल से, ध्यान रखना। अभी 14.5 लाख के आसपास बच्चे हैं हमारे पास, ये डेटा है इसके हिसाब से, और 44,000 के आसपास हमारे क्या हैं, टीचर्स हैं। तो आपको एक रफ डेटा पता होना चाहिए कि हाँ भाई आप किस ऑर्गेनाइजेशन में काम करने जा रहे हो, कितने बच्चे पढ़ाने हैं, भाई 14.5 लाख के आसपास बच्चे हैं और हमारे जो है 44,000 के आसपास टीचर हैं, तो वो थोड़ा आपको रफ डेटा पता होना चाहिए। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है केंद्रीय विद्यालय संगठन का। एक तो ये मोटो है जो मैंने अभी बताया था, तत्व पूषणम अपावरणु, लोगों के नीचे भी लिखा होता है। वो पूछ सकता है आपसे केंद्रीय विद्यालय का लोगो, आप अच्छे से ऑब्जर्व कर लेना एक बार, और उसके नीचे ये लिखा होता है। वो पूछ सकते हैं केंद्रीय विद्यालय लोगों के नीचे क्या लिखा होता है, उसका मतलब क्या है, तो आप उसे अनावृत कीजिए, यदि यदि यानी ज्ञान पर छाए अनावरण को हटाइए। वही चीज़ जो मैंने शुरू में बोली थी। जो हमारी प्रेयर है KVS की, हमारी इन द सेंस मतलब KVS की जो प्रेयर है वो एक बार सुन लेना, गूगल पे, यूट्यूब पे जाके सुन लेना KVS की प्रेयर।
ओम अस्तोमा सदगमय। तो अस्तोमा सदगमय जो है आपका सीबीएसई, सीबीएसई का मोटो है, सीबीएसई का मोटो है। इसका मतलब है असत्य से सत्य की ओर चलो। ऐसे ही एनसीईआरटी का भी एक मोटो है। आप हमें बताइएगा कमेंट सेक्शन में एनसीईआरटी का क्या मोटो है। क्लियर है ये चीजें? नेक्स्ट, मैंने बताया था हेडक्वार्टर में कमिश्नर बैठेगा निधि पांडे, उसके साथ एडिशनल कमिश्नर, एडिशनल कमिश्नर, अभी तो ये एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव वाला है, ये एकेडमिक्स वाला है, तो वो तो अभी वैकेंट पोस्ट है। Joint commissioner finance, joint commissioner academic, ये दोनों नाम भी याद रख लेना, ठीक है। और उसके अलावा मैं आपको दिखाऊं तो ये कुछ लिस्ट है, याद करने की जरूरत नहीं है, जो दो तीन इंपॉर्टेंट थे वो मैंने दिखा दिए। ये बस इसलिए कि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। क्लियर? तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी KVS के बारे में। अगर इसके अलावा आप कुछ और जानते हैं KVS के बारे में तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना, ताकि और बच्चे भी उन चीज़ों से अवेयर हो जाएं। तो दो चीज़ें आप कमेंट सेक्शन में लिख देना। अगर यहाँ आपको लगता है कि नहीं ये चीज़ और पूछी जा सकती है तो उसको डाल दो। और अगर आप नेक्स्ट वीडियो के लिए चाहते हैं कि आपका ये क्वेश्चंस पूछे जाएं, आपका कोई मेन, आपका कोई पर्सनल क्वेश्चन हो कि हाँ ये क्वेश्चन अगर मेरे से पूछ लिया तो मैं क्या जवाब दूंगा, तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों के साथ। पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है। धन्यवाद, जय हिंद।